हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में और Prime Time 2.0 में। आज हम लोग Boat and Stream के मेंस के क्वेश्चंस करने वाले हैं। टोटल छह क्वेश्चंस है जो पिछले तीन या चार साल में पूछा गया है, वो छह क्वेश्चंस आज हम करने वाले हैं। ये जो ये जो छह क्वेश्चंस है ये मॉक के फॉर्म में ई मॉक पर आपको मिल जाएगा, चैप्टर वाइज मॉक में, तो वहां से भी आप दे सकते हो। और मैं तो कहूंगा इस वीडियो को देखने से पहले वो कर लेना और देखना कि आप कितने क्वेश्चंस कर पा रहे हो। ओके, तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। छह ही क्वेश्चंस है तो वीडियो की लेंथ बहुत बड़ी नहीं होगी और सफिशिएंट होगा। देखना इसमें ज्यादा क्वेश्चंस क्योंकि आता नहीं है और एक ही टाइप का क्वेश्चन है, बार बार वही पूछा जाता है। जैसे पहला ही क्वेश्चन ले लो, क्या कह रहा है, Abhi rows upstream a distance of 28 kilometre in 4 hours. अभी जो है ना वो अपस्ट्रीम 28 किलोमीटर 4 घंटे में जा सकता है, तो इसकी स्पीड कितनी हो गई, 7 किलोमीटर पर आवर। और वही डाउन स्ट्रीम के लिए कह रहा है, डाउन स्ट्रीम को हम ए मानते हैं, 50 किलोमीटर 2 घंटे में, तो कितना हो गया, 25 किलोमीटर पर आवर। ओके, तो यहां से देखो पी और क्यू निकालोगे आप, क्या निकालोगे, पी और क्यू। तो पी आ जाएगा आपका 21, 25 प्लस 7 32 बटे में 2 16, और क्यू आ जाएगा 25 में से 7 गए तो 18, 18 बटे में 2 9, यानी कि ये स्पीड हो जाएगी आपकी Boat की और ये स्पीड हो जाएगी स्ट्रीम की। ओके, ये चारों चीज की जरूरत होती है इसमें, जो हमने आपको कल बताया था। अब आगे देखो क्या है, to row a distance of 44.8 kilometre, 44.8 kilometre distance को रो करने के लिए उसको कितना टाइम लगेगा, तो 44.8 किलोमीटर स्टिल वाटर में कह रहा है, तो 16 से डिवाइड कर दो, 16 दूनी 32, 32 12.8, 16 8 ज़ा 128 होता है, 2.8 आ जाएगा आपका आंसर। यानी 2.8 आवर्स में 44.8 किलोमीटर वो स्टिल वाटर में जा सकता है। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखो, the speed of a boat in still water is 18 kilometre per hour. Still water में Boat की जो स्पीड है वो है 18 kilometre per hour and the speed of the current is 6 kilometre per hour, और करंट की स्पीड कितनी है, 6 kilometre per hour. In how much time will the boat travel a distance of 90 kilometre and the same distance downstream. देखो ये क्या कह रहा है, एक Boat है जो स्टिल वाटर में 18 की स्पीड से चल रहा है और करंट की स्पीड है 6, तो आपको पता चल जाएगा कि अपस्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम की स्पीड क्या होगी। डाउन स्ट्रीम की होती है ए प्लस बी यानी 24, और अपस्ट्रीम 18 में से 6 12। क्लियर है, ये स्पीड आ गया। आपसे पूछा है 90 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाने में और 90 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम आने में उसे कितना टाइम लगेगा। इसको सॉल्व करना है आपको, कर दो। एलसीएम लिया 24, एक सौ अस्सी, two seventy divided by twenty four, तो तीन से कटा नब्बे, आठ, forty five, four, eleven, one by four hours. ये सेकंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो क्या है। A man can row a distance of 900 meter against the stream in 12 minutes and return to the starting point in 9 minutes. देखो एक आदमी है, वो अगेंस्ट द स्ट्रीम 12 मिनट में जाता है और रिटर्न आ जाता है 9 मिनट में। कितना मीटर? 900 मीटर। तो आपसे पूछा है कि बताओ उस मैन का स्टिल वाटर में क्या स्पीड होगा। तो सबसे पहले देखो डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम में टाइम दे रखा है। कितना टाइम दे रखा है? 12 और 9, 12 और 9, सॉरी उल्टा कर दिया मैंने, 9 और 12, यानी 9 मिनट लगता है डाउन स्ट्रीम में और 12 मिनट लगता है अप स्ट्रीम में। ओके नाउ तो स्पीड का रेशियो क्या आ जाएगा? स्पीड का रेशियो आ जाएगा बेसिकली 12:9, ओके, यानी 4:3, 4:3। क्लियर है? ये स्पीड का रेशियो आया है 4:3, यहां दे रखा है। वैसे तो स्पीड इन्होंने दे ही रखा था, ये करने की जरूरत नहीं थी। देखो इसकी जरूरत नहीं थी, इसमें आप ऐसे भी निकाल सकते थे। कैसे? देखो 900 मीटर अगर ये 12 मिनट में जा रहा है, 900 यानी कि 0.9 किलोमीटर, 12 मिनट यानी 12/60, ठीक है, 5 कटा 4.5, यानी अपस्ट्रीम की स्पीड कितनी आ गई है 4.5। डाउन स्ट्रीम 900 मीटर यानी 0.9 किलोमीटर, ये 9 मिनट में जा रहा है, 9/60, तो ये कट जाएगा 0.1, ए की वैल्यू आ जाएगी 6। ठीक है, ये डायरेक्ट ही हो जाता। आपसे पूछा गया है कि स्टिल वाटर में इसकी स्पीड कितनी होगी, यानी आपसे पी पूछा गया है, तो ऐड करो और 2 से डिवाइड कर दो। ठीक है, तो 5.5 1/4 कह लो या 5.25 कह लो। क्वेश्चन नंबर 4 देखो, एक Boat है वो 5 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाता है और 7.5 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम आता है। कितने मिनट में? 45 मिनट में। It can also go 5 kilometre downstream and 2.5 kilometre upstream in 25 minute. तो आपसे पूछा गया है कि how much time will it take to go 6 kilometre upstream. Okay, ऐसे क्वेश्चन में याद रखना अपस्ट्रीम को हम हमेशा बी मानेंगे, डाउनस्ट्रीम को ए मानेंगे। तो देखो ये 5 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाता है और 7.5 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम जाता है, कितनी देर में? 45 मिनट में। तो 45/60, इसको आर में लिखना होता है। It can also go 5 kilometre downstream and 2.5 kilometre upstream.
in 25 minute. Clear है? अब देखो हमें साफ साफ पता है कि हमें अपस्ट्रीम की जरूरत है, तो अपस्ट्रीम की जरूरत है तो डाउन स्ट्रीम काटने की कोशिश करो, यानी ये अगर इसको काट दोगे तो ज्यादा अच्छा है। कैसे करोगे? इसको दो से मल्टीप्लाई, इसको तीन से, तो दो से करने के बाद ये टेन अपॉन में बी आएगा, ये फिफ्टीन अपॉन में ए आएगा, ये नाइन्टी बाई सिक्सटी आएगा। कट करने की जरूरत नहीं है, देखो क्यों। अब तीन से करोगे तो सेवन पॉइंट फाइव अपॉन में बी आएगा, फिफ्टीन बाई ए आएगा और सेवेंटी फाइव अपॉन में सिक्सटी आएगा। अब इसमें से अगर ये घटा दूं तो दस से साढ़े दस, टू पॉइंट फाइव अपॉन में बी, और देखो नब्बे में से पिछहत्तर, पंद्रह बटे में साठ। अब काट कर दो तो बी की वैल्यू आ गई है टेन, यानी अपस्ट्रीम इसकी स्पीड कितनी है टेन किलोमीटर पर आवर। तो बताओ छह किलोमीटर जाने में कितना टाइम लगेगा, तो सिक्स बाई टेन इंटू में सिक्सटी कर देना ताकि मिनट में निकाल सको, थर्टी सिक्स मिनट आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखो क्या है, a man can row ten kilometre per hour in still water. एक आदमी जो है ना वो दस kilometre per hour still water में जाता है, यानी कि P कितना है दस। When the river is running at a speed of 4.5 kilometre per hour, यानी डाउन स्ट्रीम सॉरी दस किलोमीटर तो P की वैल्यू है और Q की वैल्यू है 4.5 किलोमीटर पर आवर। ओके, अब देखो क्या है, it takes him two hour to row to a place and comes back to the initial point. एक जगह है, जाने में और आने में उसको दो घंटा लगा है, तो बताओ डिस्टेंस कितना है, how far is the place, आपसे डिस्टेंस पूछा है। देखो जाने और आने में दो घंटे लगे हैं, अगर मैं देखूं जाएगा तो डाउन स्ट्रीम में, आएगा तो अपस्ट्रीम में, या उल्टा कर लो, क्या फर्क पड़ता है। स्पीड का रेशियो क्या आ जाएगा, 14.5 और 5.5, ठीक है, ऐड करोगे तो डाउन स्ट्रीम, घटाओगे तो अपस्ट्रीम, तो टाइम का रेशियो क्या आ जाएगा, उल्टा कर दो 11 और 29, ठीक है, 5.5 और 14.5 है, डबल कर दो ताकि पॉइंट हट जाए। यानी कि भाई साहब अगर 40 मिनट चले ना, अगर 40 मिनट चले तो 11 मिनट डाउन स्ट्रीम, 29 मिनट अपस्ट्रीम। चला कितना है, दो घंटा। दो घंटे को मैं 120 कर सकता हूं, 120 किसकी वैल्यू है, 40 की। चाहिए किसकी, किसी की भी निकाल सकते हो, 11 की निकाल लो। यानी कि एक्चुअली में भाई साहब को 33 मिनट लगा था डाउन स्ट्रीम, और अगर 29 निकालोगे तो उनतीस, 87 minute down stream, sorry upstream. 33 minute ये जाता है डाउन स्ट्रीम और सतासी मिनट जाता है ये अपस्ट्रीम, तभी जाके दोनों को जोड़कर कितना आ रहा है, दो घंटे। बट आपसे डिस्टेंस पूछा है तो डिस्टेंस कैसे निकालोगे, देखो 14.5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 33 मिनट जाएगा, तो 33 बाई सिक्सटी, तीन से कट करो 11, तीन से कट किया 20, पॉइंट हटाओ जीरो लगाओ, पांच से कट किया पांच दूनी दस, पांच नंबर पैंतालीस, पांच से कट करो 40। अब उनतीस इंटू में ग्यारह कितना होता है, दो सौ नब्बे और उनतीस, तीन सौ उन्नीस अपॉन में चालीस।
अब देखोगे अगर आप इसको देख रहे हो ना, अप्रोक्स आपको देखोगे अप्रोक्स 8 आ रहा है, 40 इंटू में 8 320 होता है ना, तो 8 के आसपास देखोगे एक ही है 798, ये भी 8 से थोड़ा ही कम आ रहा है, तो यही इसका आंसर है फिफ्थ का सी। क्वेश्चन नंबर 6 देखो, a boat covers 55 kilometre downstream in 2 hour and cover the same distance upstream in 7 hour. आपसे पूछा है Boat की स्पीड कितनी है। देखो डाउन स्ट्रीम के बारे में बात करें यानी ए के बारे में बात करें तो 35 किलोमीटर 2 घंटे में गया है यानी 17.5, और अपस्ट्रीम यानी बी के बारे में बात करें तो 35 किलोमीटर 7 घंटे में गया, तो कितना आ जाएगा 5। आपसे पूछा है Boat की स्पीड यानी पी, तो पी क्या होगा, ऐड कर दो और 2 से डिवाइड कर दो, 11.25। तो Boat के क्वेश्चंस बहुत इजी आते हैं, हालांकि मैंने आपको जरूरत से ज्यादा लेवल के क्वेश्चंस करवा दिए हैं, बट बहुत जरूरी होता है क्योंकि नॉर्मली जो क्वेश्चन है ना वो आप टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से भी कर सकते हो, तो थोड़े अच्छे क्वेश्चंस करवाने के लिए मैंने थोड़े अच्छे क्वेश्चंस उठा लिए थे। ओके, तो Boat यहीं पे खत्म होता है। आ, मिलते हैं अगली क्लास में एवरेज चैप्टर के साथ। आई होप तब तक आपने जितनी भी चीजें हैं पीछे के सारे वीडियोस देख लिए हैं, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस समझ लिए हो। जरूरत पड़े तो एक बार प्राइम टाइम 1 में भी जाके आप इन सारे चैप्टर्स को दोबारा देख लेना। थैंक यू सो मच, मिलता हूं अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।